दोस्तों, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने एटीएम का नया पिन कैसे बना सकते हैं, कैसे जनरेट कर सकते हैं। दोस्तों, पहले क्या होता था कि पिन जो है हमारा एटीएम के साथ ही दिया जाता है, लेकिन काफ़ी फ्रॉड होने की वजह से एटीएम का पिन जो है हमें अपने आप ही बनाना पड़ता है। तो चलिए चलते हैं इसके लिए अपने बैंक के एटीएम पर। तो एटीएम पर आ जाने के बाद दोस्तों, इसके लिए हमें एक ATM card ले जाना होगा और बैंक की अपनी एक पासबुक ले जानी होगी। और पासबुक ले जाने के बाद दोस्तों हमें अपना रजिस्टर्ड मोबाइल ले जाना होगा और आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ भी पता होनी चाहिए। तो चलिए हम चलते हैं अपने एटीएम पर। तो एटीएम पर दोस्तों मैं आ चुका हूं और एटीएम पर आने के बाद आपको एटीएम लगाना होगा अपने इस मशीन पर। तो चलिए दोस्तों, जो ये एटीएम है ये आपको चिप वाले तरफ से लगाना होगा, चिप वाला हिस्सा ऊपर रहना चाहिए। तो चलिए हम चलते हैं एटीएम में। तो इस तरह से आपको ये कार्ड इसमें पंचिंग करना है। इस पंचिंग हो जाने के बाद ये कार्ड लॉक हो जाता है और ये मैसेज देता है डोंट रिमूव योर कार्ड. आपका जो डेटा है कार्ड का ये उसे रीड कर देगा और रीड करने के बाद दोस्तों यहाँ मैसेज शो करेगा सेट ए न्यू पिन। तो आपको सेट ए न्यू पिन पर क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद दोस्तों कुछ प्रोसेस इसमें चलेगा जिसमें मैसेज दिखा रहा है प्लीज़ वेट। तो आप थोड़ा इंतज़ार कीजिए। इसके बाद इसमें एक मैसेज आता है please enter your register mobile number. तो यहाँ आपको अपना जो भी मोबाइल नंबर आपका रजिस्टर्ड है वो आपको मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल करना होगा। और दोस्तों मोबाइल नंबर फिल कर देने के बाद इसके बाद आपसे एक डेट ऑफ आपको यस कर देना होगा और यस करने के बाद यहाँ आपको डेट ऑफ बर्थ अपनी फिल कर देनी होगी। तो दोस्तों डेट ऑफ बर्थ आपको कैसे फिल करनी होगी, मान लें कि आपकी डेट ऑफ बर्थ है, मैं एग्जांपल देकर बता देता हूँ, तेरह पाँच उन्नीस सौ बयानवे। तो इसमें आपको कहीं भी स्पेस नहीं देना है, कुछ नहीं करना है, सिंपल से आपको इसे यहाँ लिखना है। सबसे पहले तेरह लिखना है, उसके बाद मई है तो पाँच लिखना है और दोस्तों उसके बाद आपको लिखना होगा जो भी आपके साल का ईयर हो, जैसे कि तेरह पाँच उन्नीस सौ बयानवे आपको पूरा पूरा फिल करना होगा। इसमें दोस्तों आपको कहीं भी कोई भी स्पेस नहीं देना होगा। तो चलिए मैं इसको पूरा का पूरा फिल करके दिखा देता हूँ कि आपको ये डेट ऑफ बर्थ किस तरह से फिल, आपको इसी तरह से डेट ऑफ बर्थ ये फिल करनी होगी और इसके बाद यस वाले बटन पर क्लिक करना होगा। तो चलिए मैं इसमें यस वाले बटन पर क्लिक कर देते हैं। तो ये यहाँ मैंने क्लिक कर दिया और दोस्तों आपका जो भी पिन है ये इसी तरह से बनेगा Axis Bank के एटीएम का। और ये अब देखो इसमें आपके पास जो मोबाइल नंबर है उस पर एक रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक पासकोड गया होगा। दोस्तों उस पासकोड को आपको यहाँ फिल करना होगा, please enter the activation passcode. तो आप अपने मोबाइल में से देख करके मैं अपना पासकोड यहाँ पर फिल कर देता हूँ। और दोस्तों फिल कर देने के बाद आपको कुछ नहीं करना होगा, ये पेज ऑटोमेटिक रिफ्रेश हो जाएगा। और दोस्तों पेज रिफ्रेश होने के बाद यहाँ पर एक आपको नया पिन जन बनाने के लिए मैसेज आएगा, please enter your new pin. तो यहाँ आप अपनी मर्ज़ी से जो भी पिन रखना चाहे रख सकते हैं। उसके बाद दोबारा से आपने जो पहले न्यू पिन डाला था फिर से आपको वही पिन यहाँ पर आपको फिल करना होगा। तो ये फिल कर देने के बाद आपका जो पिन है न्यू पिन एटीएम का वो बनकर तैयार हो जाएगा। तो चलिए मैंने कर दिया और ये पेज ऑटोमेटिक रिफ्रेश हो गया। तो अभी इंतज़ार कर लेते हैं थोड़ा, क्या होता है क्या नहीं होता। और दोस्तों हमारा जो एटीएम का पिन है वो बनकर सक्सेसफुल हो गया। तो इसमें मैसेज आया thank you your transaction was successfully. तो इसी तरह से आपको भी अपने ATM card का पिन बना लेना है, इसमें कोई हवा नहीं है। और दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और चैनल को हमारे ज़रूर से सब्सक्राइब करना। दोस्तों वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है, तो प्लीज़ सपोर्ट कीजिए ताकि मैं इससे भी अच्छी अच्छी और वीडियो आपके लिए बना सकूं। Thanks for watching.